एक नदी में पानी में रहने वाले सभी जीव, कछुआ, केकड़ा, मछली, मेंढक और इनके फैमिली मेंबर्स एक साथ खुशहाल जीवन जी रहे थे। इन सभी जीवों में एक बेहद प्यारा और क्यूट सा बच्चा था, कछुआ का, जिसे सभी प्यार से पुछू बुलाते थे। पुछू की मां उसे बहुत ही ज्यादा प्यार करती थी। रोजाना नई नई कहानियां सुनाती और बच्चे को समझाती कि कभी भी पानी से बाहर ना जाए। बाहर के लोग बड़े ही क्रूर, आक्रामक और निर्दयी हैं, वो हमें जान से मार देंगे। रोजाना रोचक और मजेदार कहानियों को सुनकर पुछू के मन में हजारों सवाल उठते थे और वह सबसे जवाब पूछा करता था। लोग बड़े आनंदमय होकर जीते थे, लेकिन एक दिन उनकी खुशियों को नजर लग गई। एक दिन नदी के किनारे पर एक आदमी आया। उसके हाथ में मछली पकड़ने का जाल और fishing स्टिक था। सभी जीव जंतु घबरा गए। पानी की खामोश और शांत वातावरण में एक चमचमाती हुई कोई चीज उनकी तरफ आ रहा था। अपने अपने बचाव के लिए सब दूर भागने और छुपने लगे। भाग दौड़ में पता ही नहीं चला कब पुछू फेंके गए fishing स्टिक के कांटे में फंस गया। वो तड़प तड़प कर अपनी मां और दोस्तों को बुला रहा था, मगर इंसान के डर से किसी की हिम्मत नहीं हुई कि कोई उसको बचा सके। वो जालिम उस मासूम बच्चे को पकड़ ले गए। इधर उसकी मां का रो रो कर बुरा हाल था। वो अपने आप को दोषी ठहराने लगी। तभी एक फूल ने उनको समझाया,
मेरा प्यारा बच्चा मुझसे दूर चला गया और मैं कुछ ना कर सकी। अगर मैं चाहती तो खुद को उन्हें सौंप देती, मेरा बच्चा तो बच जाता। अरे नहीं नहीं, ऐसा उचित नहीं होता। वो आपको और पूछू को भी साथ ले जाता। She is right. आप घबराओ नहीं माँ, आपका पुचू सही सलामत होगा जहां भी होगा, और वो जरूर आएगा। हम सबकी दुआएं उसके साथ है।
लेकिन क्या करे, मां का दिल ही ऐसा होता है। इधर वो बुरा इंसान कछुए के बच्चे को लेकर चलते जा रहा था।
आहा, आज तो मजेदार टेस्टी कछुआ का गोश्त खाऊंगा एकदम लजीज। ये तो होने से रहा। किसने बोला? इधर देख घोंचू, एक्शन हीरो की एंट्री हो गई है। चुपचाप उस छोरे नु म्हारे हवाले कर और घर का रास्ता नाप ले अगर अपनी जान प्यारी है तो। और हाँ, सारे कपड़े उतार कर यहीं रख कर जाना। सारे कपड़े? माई बाप, आप कपड़े लेकर क्या करोगे? तेरे जॉकी की चड्डी पहनकर हम चिंता ता चीता चीता करेंगे बे। लो, मैंने पूछुआ को छोड़ दिया और कपड़े भी दे दिया। बस एक यही नाड़ेदार कच्छा बच्चा है। प्लीज मुझे जाने दो। चल जाने दे, तू तेरा नाड़ेदार कच्छा लेकर भाग जा। अभी भी तेरे ऊपर तरस आ रहा है, चल भाग यहां से, फिर दिखना नहीं। अगली बार जो पहना है वो भी निकाल लूंगा।
शेर की दहाड़ और फटकार सुनते ही वह आदमी अपने सारे कपड़े उतारकर एक सिंगल स्क्रीन विंडो की तरह विलुप्त हो गया। ये सब देखकर कछुए का बच्चा खूब हंस रहा था। तभी शेर उस बच्चे से बोला,
चल। आजा मेरे राजा, तेरा साढ़े सात ही खत्म हो गया है। अब मेरे होते कोई भी तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। छोटे छोटे जंगलों में ऐसे चिंदी हादसे होते रहते हैं। Follow me.
Thank you uncle.
बबुआ, मैं अंकल नहीं हूं रे, I am the king, समझा क्या मामू? चल आजा बबुआ, तुझे कुछ टेस्टी सा खिलाता हूं। लगता है कि आज मुझे भी वड़ा पाव ही खाना पड़ेगा, क्योंकि तू डर जाएगा मेरा डिनर और डाइनिंग टेबल देखकर।
किंग अंकल, मुझे माँ के पास जाना है, उसने मेरे बिना कुछ नहीं खाया होगा।
कोई नहीं, आज रात यहां विश्राम कर, कल मॉर्निंग तक तेरे घर पर तू आराम से स्विमिंग पूल में नहाकर फ्रेश होएगा। बोले तो ये आपूर्ण का प्रॉमिस है मेरे बच्चे। अगर तुझे मेरी आवाज बदली हुई लगे तो डरना नहीं। आज मैंने ऑयली खाना खा लिया है ना, इसलिए। और ऊ झिंगूरवा के ऊपर भी कुछ जास्ती रोरिंग कर दिया आज, उसकी तो शूशू ही निकल गई थी।
दोनों मस्त वड़ा पांव खाकर सोने लगे। तभी पुच्छू ने बोला,
किंग अंकल, एक बात बोलूं, आप ना बहुत ही अच्छे हो मेरी जान बचाने के लिए, थैंक यू। मैंने सुना था आप जंगल में रहते हो, फिर इतनी दूर कैसे और क्यों आए?
अरे बबुआ, नींद में ईगो भोजपुरी सिनेमा जैसन कुछ देखे थे हम, बोले तो स्वीट जैसा स्वीट ड्रीम। ईगो जलपरी हमको बार बार पुकार रही है, बोलती है जंगल से बाहर आएगा तो मैं तेरे को समुंदर में फोटो सेशन के लिए बुलाएगी और इंस्टा पे पोस्ट करेगी आई लव यू लिखकर। फिर क्या, तेरे दर पे सनम चले आए हम। चल फिर ताड़ा ताड़ी आंख बंद कर, तेरे को भी सेम सपना दिखेगा।
ओह, तो ये है वो सपना, बट ये तो घर जैसा कुछ है।
अरे ये नहीं रे बबुआ, ये तो बुर्ज खलीफा है।
एक बार फिर से आंख बंद कर और बता भी क्या दिखा।
हाँ, शी इज रियली ब्यूटीफुल.
चल चल अब सो जा, कल तेरे घर चलेंगे।
अगली सुबह शेर कछुए के बच्चे को उसे उसकी मां से मिलाने के लिए निकल पड़ा। वो दोनों बातचीत हंसी ठिठोली करते जा रहे थे और देखते ही देखते वो दोनों तालाब के पास आ गए।
अरे वो देखो हमारा पूछू, देखो देखो वो आ गया। हमारा पूछू? अरे हाँ, ये तो मैजिक हो गया।
चल छोटे, अब मैं चलता हूं। अगर मेरी जलपरी मिले तो उसे मेरा हाय बोलना।
ओह माय गॉड, ये देखो अपना पूछू वापस आ गया।
आज तो दमदार पार्टी होगी। अपना चैंपियन आ गया। Welcome back junior.